दोस्तों स्वागत है आपका फिर से एक नए कंपैरिजन वीडियो में। और इस वीडियो में कंपेयर करने वाला हूं Samsung A15 5G versus Samsung A14 5G। इन दोनों फ़ोन को मैं कंपेयर करने वाला हूं और इस वीडियो के लास्ट तक आपको पता चल जाएगा कि कौन सा फ़ोन बेस्ट है, कौन सा फ़ोन वैल्यू फॉर मनी हो सकता है। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहना। मैं हूं वसीम और आप देख रहे हैं influencer Waseem यूट्यूब चैनल। चलिए स्टार्ट करते हैं इस कंपैरिजन वीडियो को। सबसे पहले बात करता हूं इन दोनों के डिस्प्ले की। तो देखिए Samsung A15 5G में जो मिलता है वो एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले है जो कि 6.5 इंचेस में है, 396 ppi पर बेस्ड है, 800 निट्स पीक ब्राइटनेस मिल जाती है, 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट इसमें मिलता है। Samsung A14 5G की बात करूं तो इसमें PLS LCD मिलता है जो कि 6.6 इंचेस में है और 400 ppi पर बेस्ड है, 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है। ये हो जाते हैं इन दोनों के डिस्प्ले। अब दोनों में से कोई एक डिस्प्ले चूज़ करने की बात करी जाए तो देखिए Samsung A15 5G जो है वो डिस्प्ले में विनर है। तो Samsung A15 5G का जो डिस्प्ले है वो एक अच्छा डिस्प्ले है Samsung A14 5G के कंपैरिजन में। चलिए बात करते हैं अब हम कैमरा की। तो देखिए कैमरा जो है वो A15 5G में आपको 50 MP में मिलता है जो कि एक वाइड एंगल कैमरा है या फिर मैं कह सकता हूँ मेन कैमरा है। और जो सेकेंडरी कैमरा है वो 5 MP में मिलता है जो कि एक अल्ट्रा वाइड कैमरा है। और जो थर्ड कैमरा है वो मैक्रो दिया है जो कि 2 MP में है। Samsung A14 5G की चलो बात कर लेते हैं। तो Samsung A14 5G में जो मिलता है वो 50 MP में मेन कैमरा मिल जाता है और 2 MP में मैक्रो कैमरा मिल जाता है जो कि सेकंड कैमरा है। और जो थर्ड कैमरा है वो 2 MP में मिलता है जो कि डेप्थ कैमरा है। मतलब इसमें आपको अल्ट्रा वाइड कैमरा नहीं मिलता है। तो इस तरह से इन दोनों के कैमरा सेटअप हो जाते हैं रेयर वाले। तो इन दोनों में से कौन सा कैमरा अच्छा है ये अभी मैं आगे बताऊंगा। पहले इसका हम सेल्फी कैमरा और देख लेते हैं। तो सेल्फी कैमरा की अगर मैं बात करूं A15 5G की, तो यहाँ पर आपको 13 MP में मिलता है फ्रंट कैमरा या फिर कहें तो सेल्फी कैमरा। यहाँ से आप फुल HD video record कर सकते हैं। Samsung A14 5G की बात करें तो इसमें आपको 13 MP में ही कैमरा मिलता है जहां से आप फुल HD video record कर सकते हैं। कहने का मतलब यह है कि कैमरा दोनों सिमिलर हैं और परफॉर्मेंस भी दोनों की ठीक ठाक आती है। लेकिन दोनों में से कोई एक कैमरा अगर चूज़ करने की बात करी जाए तो देखिए A15 5G का जो कैमरा है वो ज़्यादा बेस्ट है as compare to Samsung A14 5G। तो इस तरह से मैंने आपको बता दिया कि कैमरा और डिस्प्ले में कौन सा फ़ोन परफेक्ट है। चलिए बात करेंगे अभी हम आगे कि ओवरऑल आपको कौन सा फ़ोन लेना चाहिए। पहले हम और आगे बात कर लेते हैं। तो बात करूं अगर मैं यहाँ पर चिपसेट की, तो देखिए चिपसेट जो है वो A15 5G में आपको मिलता है MediaTek Dimensity 6100 plus मिलता है जो कि 6 nm पर बेस्ड है। अब ये जो चिपसेट है वो आने वाले मतलब अभी रिसेंटली जो फ़ोन लॉन्च हुए हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा देखने को मिला है। तो यही चिपसेट आपको A15 5G में मिलता है। बात करूँ अगर मैं यहाँ पर A14 5G की, तो देखिए इसमें आपको जो चिपसेट मिलता है वो सैमसंग का ही मिलता है जो कि सैमसंग Exynos 1330 है जो कि 5 nm पर बेस्ड है, जबकि 6100 प्लस जो चिपसेट है वो 6 nm पर बेस्ड है।
थोड़ा सा फैब्रिकेशन का फ़र्क है। बात करूं अगर मैं यहाँ पर CPU की, तो देखिए दोनों में ही आपको ऑक्टा कोर देखने को मिलता है, लेकिन OS में थोड़ा डिफरेंस है। OS की बात करी जाए A15 5G की, तो इसमें आपको Android 14 का अपडेट मिलता है, मतलब Android 14 का जो OS है वो देखने को मिलेगा, जबकि Samsung A14 5G में Android 13 ही मिलेगा। तो इस तरह से ये हो जाता है। लेकिन दोनों में से कोई एक चिपसेट अगर चूज़ करने की बात करी जाए तो यहाँ पर जो बेस्ट चिपसेट है वो दोनों ही है। मतलब ऐसा नहीं है कि यहाँ पर जो A14 और A15 है उसमें ज़्यादा फ़र्क है, जो दोनों चिपसेट हैं वो दोनों अच्छे हैं और दोनों ही अच्छी परफॉर्मेंस देते हैं। बात करी जाए अब यहाँ पर बैटरी की, तो देखिए बैटरी जो है वो 5000 mAh का आपको मिलता है Samsung A15 5G में, जिसके साथ 25 वाट की फास्ट चार्जिंग दी जाती है। Samsung A14 5G की मैं बात करूँ तो इसमें 5000 mAh का बैटरी मिलता है, लेकिन 15 वाट की फास्ट चार्जिंग दी गई है। 10 वाट से बढ़ाकर 15 वाट कर दी गई है, जो कि थोड़ा सा अच्छा है, ज़्यादा अच्छा नहीं कह सकते। लेकिन जो A15 5G जो है उसमें 25 वाट की फास्ट चार्जिंग है, तो कहीं ज़्यादा बेटर है। तो बैटरी में जो विनर है वो Samsung A15 5G है। बात करें अब यहाँ पर हम देखिए ऑडियो जैक की, तो वो 3.5 mm का ऑडियो जैक आपको दोनों में मिल जाएगा, लाउड स्पीकर्स मिल जाते हैं। लेकिन अभी भी आपके मन में अगर क्वेश्चन है कि यार कौन सा फ़ोन बाय करना चाहिए, जबकि मैंने आपको स्पेसिफिकली बता दिया है कि कैमरा, डिस्प्ले और चिपसेट में कौन सा फ़ोन परफेक्ट है, तो ये स्पेसिफिकली बताया। लेकिन अगर आपको इनमें से कुछ भी मतलब इतना खास नहीं चाहिए, ओवरऑल फ़ोन अच्छा चाहिए, तो मैं वो आपको बता देता हूँ। तो पहली बात करी जाए अगर यहाँ पर प्राइसिंग की, तो देखिए प्राइसिंग में थोड़ा नहीं बहुत फ़र्क है इसमें। जो Samsung A15 5G है वो ज़्यादा महंगा है, लेकिन जो Samsung A14 5G है वो इससे कहीं ज़्यादा सस्ता है। तो अगर आपको हायर टास्क परफॉर्म नहीं करवाने, मतलब आपको कैमरा जो है वो ज़्यादा अच्छा मतलब है तो ठीक है, अगर नहीं है तब भी कोई दिक्कत नहीं है, या फिर आप डिस्प्ले में कोई भी मतलब ज़्यादा इतना अच्छा आपको नहीं चाहिए, तो Samsung A14 5G जो है वो एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है आपके लिए, अगर आपको इतना ज़्यादा मतलब कुछ नहीं चाहिए तो। लेकिन आपको चाहिए एक अच्छा डिस्प्ले, उसके साथ अच्छा कैमरा भी चाहिए और एक चिपसेट भी बहुत बेटर वाला चाहिए, या फिर मैं कहूँ तो उसके साथ बैटरी भी बहुत अच्छा चाहिए, तो आपको Samsung A15 5G की तरफ जाना पड़ेगा। ये फ़ोन आपको आपकी जो रिक्वायरमेंट है उसको फुलफिल कर देगा। तो इस तरह से ये हो जाता है। बात ये बैटरी की आती है तो देखिए बैटरी जो है वो दोनों का ही ठीक ठाक बैकअप दे जाता है और ये दोनों ही फ़ोन जो है वो 5G हैं, तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो I hope आपको पता चला होगा कि आपको कौन सा फ़ोन बाय करना है आपके अकॉर्डिंग। तो इस वीडियो को मैं यहीं पर एंड कर देता हूँ। आपका कोई क्वेश्चन या क्वेरी है तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। Thanks for watching this video.